क्लास 10 ट्रिग्नोमेट्री का question है चैक्टर का example 3 consider किया हुआ है एक triangle A, C, B, right angled है C पर जिसमें आपकी जो AB है वो 29 है, BC है 21 unit ठीक है figure हमें दी आईगी ABC यानि की B पर क्या है angle theta determine the values of cos theta, sin theta देखो, सबसे पहले जब हमें right angle triangle दिया होगा तो आपका सबसे पहले काम होगा, तीनो side find करना, तो मेरे पास इस triangle में 2 side है third side नहीं है, तो सबसे पहले हम वो निकालेंगे, तो देखो theta इसको कह रहा है, और यहाँ पर भी theta mention है, तो यानि कि theta के सामने वाला होता है सबसे पहले लगाएंगे हम in triangle a, c, e, p by using pythagoras theorem h square is equal to p square plus b square, यहाँ पर h है आपका a, b का square, p है आपका a, c का square plus b है आपका b, c का square, a, b होता है आपका 29 का square, a, c है आपका आपको पता नहीं b, c है आपका 21 का square, 29 का square आता है आपका 841 is equal to p square 21 का होता है 441, 841 minus 441 ही आएगा, आपका p square ही आएगा 400 square जो है, अगर इधर square है तो इधर जाकर बन जाएगा square root यह होता है आपका 20 का, यानि कि जो आपका perpendicular है, यानि कि perpendicular यहाँ पे a, c ही कहो a, c, a, c, a, c, तो आपकी a, c कितनी आ गई, 20 unit, ठीक है अब हम आराम से क्या निकाल सकते है, sine और cos की value sine theta याद कर लो होता है, p by h, यानि की a, c by a, b, यानि की 20 by d, 9 cos theta होता है, आपका b by h, यानि की b, c by a, b, यानि की 21 by 29 सकते हैं, इतना करना है, उसके बाद जो values निकालनी है, वो निकाल दो, first में निकालनी है, आपकी, cos square theta plus sine square theta, ये 1 ही आना है, ठीक है, इसके identity 1 होती है, cos square theta, यानि की 20 by 29 का square ये होता है, 441 plus 400, नीचे 841 ही आएगा दोनों का, ठीक है, LCM लोगे जब आप, ये हो जाएगा, आपका 841 upon 841, that is 1, 1 आ रहा है, absolutely correct, क्योंकि identity होती है, cos square theta plus sine square theta, 1, second हम निकालेंगे, cos square theta minus sine square theta, cos square theta है, आपका 21 by 29 का square, minus, ये है, आपका 20 by 29 का square, ये होता है, 441 upon 841, ये होता है, 400 upon 841, चिक है, अब, LCM लोगे 441 upon 400 minus 841, यानि की 41 upon 841, ये हमें दोनों find out करने थे, वीडियो अच्छी लगी हो, तो चैनल को subscribe जरूर करें, thanks for watching,